है बेटा, हम भय से कभी ना डोलेंगे, अपनी ताकत को तोलेंगे, साहस की बोली बोलेंगे, पग आगे सदा बढ़ाएँगे, भारत का ध्वज फहराएँगे। हम भय से कभी ना डोलेंगे। भय का अर्थ होता है बेटा डर। डोलेंगे यानी कि उससे हम कभी विचलित होना, विचलित नहीं होंगे। अपनी ताकत को तोलेंगे। इस काम से हमें कभी भी डर नहीं लगेगा। ये काम हम अपनी निडरता से करेंगे और अपनी ताकत को तोलेंगे। और इस काम में जो भी मुश्किलें आएँगी, हम उसका पूरी ताकत से सामना करेंगे, ताकि हमें पता चल पाए कि हमारे अंदर कितनी ताकत भरी हुई है। साहस की बोली बोलेंगे, पग आगे सदा बढ़ाएँगे, भारत का ध्वज फहराएँगे। हम अपने देश के लिए साहस की बोली बोलेंगे, यानी कि हम अपनी बात हमेशा रखेंगे, आगे रखेंगे। पग आगे सदा बढ़ाएँगे। पग होता है कदम, सदा हमेशा। हम अपने देश के लिए हमेशा आगे कदम बढ़ाएँगे और भारत माता का ध्वज फहराएँगे और भारत का ध्वज फहराएँगे। हम भारत का ध्वज हमेशा फहराते रहेंगे। मुझे उम्मीद है बच्चों, आप सभी को यह कविता अच्छे से समझ आ गई होगी। अब मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछूँगी और आप मुझे उसका उत्तर देंगे। इस कविता में बच्चे कैसे हैं? यस, इस कविता में बच्चे नादान यानी नासमझ हैं और उम्र के कच्चे हैं, यानी छोटी उम्र के हैं। अपनी ताकत कौन तोलेंगे? अपनी ताकत बच्चे तोलेंगे। बच्चे क्या क्या करने की बात कह रहे हैं? बच्चे अपना पथ, प्रण, हिम्मत और हिमगिरी पर चढ़ने की बात कह रहे हैं। बच्चे किसका जयगान करेंगे? बच्चे भारत माता का जयगान करेंगे।
अब मुझे आप बताओ, भारत का ध्वज फहराएँगे जो ये कविता है बेटा आपकी, इस कविता से बच्चों के बारे में क्या पता चलता है कि बच्चे कैसे हैं? यस, भारत का ध्वज फहराएँगे कविता से बच्चों के बारे में पता चलता है कि बच्चे साहसी और निडर हैं।